दालें नहीं खा सकते, राजमा नहीं खा सकते, चने नहीं खा सकते, पालक नहीं खा सकते, पनीर नहीं खा सकते, मीट नहीं खा सकते, दूध नहीं पी सकते। दोस्तों, जैसे ही हाई uric acid detect होता है तो डॉक्टर साहब इतनी लंबी लिस्ट पकड़ा देते हैं कि ये ये चीज़ें नहीं खानी है। पर क्या उसके बावजूद uric acid ठीक होता है या दर्दें ठीक होती हैं? दोस्तों, इसके ऊपर चर्चा करेंगे। और क्या इतनी स्ट्रिक्ट डाइट फॉलो करना ज़रूरी है भी है कि नहीं? एंटी इन्फ्लामेटरी डाइट क्या होती है और दो Homeopathic मेडिसिन्स जो कि बहुत हेल्पफुल होती हैं आपकी गाउटी पेन्स को ट्रीट करने के लिए। दोस्तों, इन सब विषयों के ऊपर डिटेल डिस्कशन करेंगे, पर सबसे पहले जानते हैं कि uric acid high क्या होता है। uric acid एक केमिकल है, एक सब्सटेंस है जो कि हमारी बॉडी के अंदर मिलता है, हमारे ब्लड के अंदर मिलता है। ये बनता है प्यूरीन से। प्यूरीन एक सब्सटेंस होता है जो बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट फूड्स में हमें मिलता है। उसको जब हमारी बॉडी यूज़ करती है तो उसमें से बनता है uric acid. इनिशियली माना जाता था कि uric acid जो है वो वेस्ट प्रोडक्ट है, यानी कि बॉडी को उसकी ज़रूरत नहीं होती और वो किडनीज या स्टूल के रास्ते उसको बाहर निकाल देता है। बट रिसेंट रिसर्चेज ने ये पता लगाया है कि uric acid एक वेस्ट प्रोडक्ट नहीं है, ऑल्दो एक एंड प्रोडक्ट है, बट उसकी यूटिलिटी भी बहुत है हमारी बॉडी के अंदर। वो एंटीऑक्सीडेंट का काम करता है। एंटीऑक्सीडेंट का मतलब है कि वो हमारी बॉडी को बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों से बचाता है, हमें कैंसर से बचाता है, हमारी बॉडी को एजिंग से बचाता है। इसीलिए हमारी किडनीज जो होती हैं वो uric acid को वापस रीअब्जॉर्ब करती हैं। हमारी बॉडी के अंदर नॉर्मल लेवल्स 3.5 से लेके 7.2 मिलीग्राम्स पर डेसीलीटर होते हैं। दोस्तों, जब इसका लेवल बढ़ता है तो माना जाता है कि उसके छोटे-छोटे क्रिस्टल्स बनते हैं और वो हमारे जॉइंट्स के अंदर आके फंस जाते हैं, जिसके कारण हमें इन्फ्लेमेशन, सोजिश और पेन होती है। दोस्तों, Gout को माना जाता है, Gout को एक इन्फ्लामेटरी कंडीशन माना जाता है, यानी कि जॉइंट्स के अंदर सोजिश हो जाती है जिसके कारण सिवियर पेन होती है। ये मानते हैं कि uric acid के छोटे-छोटे क्रिस्टल जॉइंट के अंदर फंस जाते हैं, जिसके कारण सोजिश होती है और पेन होती है। देखा गया है कि अक्सर uric acid के कारण जो Gout होता है वो हमारे पैर के अंगूठे पे सबसे ज़्यादा अफेक्ट करता है, एंकल्स पे भी करता है, नीज पे भी करता है, पर सबसे ज़्यादा हमारे पैर के अंगूठे को अफेक्ट करता है। दोस्तों, ये बहुत अक्सर हम देखते हैं कि पेशेंट्स बहुत स्ट्रिक्ट डाइट करते हैं, सब कुछ छोड़ देते हैं और उसके बावजूद उनका uric acid कम नहीं होता और उनकी जो पेन्स होती हैं वो बेटर नहीं होती। तो उसके पीछे कारण क्या होता है? कारण ये होता है कि हम एक बॉडी का जो मेन इन्फ्लामेटरी environment है, इन्फ्लामेटरी environment का मतलब है कि जो बॉडी के अंदर चीज़ें इन्फ्लामेशन को बढ़ाती हैं उनको कंट्रोल नहीं करते हैं। तो जब तक हम उनको कंट्रोल नहीं करते हैं, uric acid के कारण जो पेन्स होती हैं वो कंट्रोल नहीं होती हैं। तो आप जितनी मर्जी डाइट करते जाइए, आपकी पेन्स बेटर नहीं होती हैं। तो आइए अब चर्चा करते हैं कि इन्फ्लामेटरी environment क्या होता है और कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जो आपकी बॉडी के अंदर इन्फ्लामेशन को बढ़ा रही हैं, जिनको कंट्रोल करने से आपकी Gout की पेन्स बेटर हो सकती हैं। दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है डायबिटीज़। अगर आपके ब्लड शुगर लेवल्स हाई हैं तो चांसेस हैं, गुड इनफ चांसेस हैं कि आपको जो पेन्स हैं या इन्फ्लेमेशन है वो मेंटेन्ड रहेगी। उसके पीछे रीज़न होता है कि जो हमारे जॉइंट्स के अंदर लाइनिंग होती है उसमें हमेशा थोड़ी थोड़ी सोजिश रहती है। अगर हमें डायबिटीज़ है, अगर हमारे ब्लड के अंदर शुगर लेवल्स हाई रहती हैं, तो हमारी जो जॉइंट्स की लाइनिंग्स होती हैं उनमें थोड़ी थोड़ी सोजिश हमेशा रहती है, जिसके कारण अगर हल्का सा भी uric acid बढ़ता है, uric acid के क्रिस्टल्स जॉइंट में आते हैं, तो ये पेन ज़्यादा होनी शुरू हो जाती हैं। तो हमें डायबिटीज़ कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, सेकेंड फैक्टर है ओबेसिटी। ये बहुत कॉमनली देखा गया है कि जिन लोगों में वेट ज़्यादा होता है उनके अंदर इन्फ्लामेशन के बॉडी के अंदर लेवल्स जो होते हैं वो हमेशा ज़्यादा होते हैं, तो वेट कम करना बहुत ज़रूरी है। फ्रक्टोज का इंटेक, दोस्तों फ्रक्टोज एक मीठा पदार्थ है जो कि बहुत सारे स्वीटेंड बेवरेजेस में मिलता है। आपको अगर आप बाहर से जूस ले रहे हैं, सॉफ्ट ड्रिंक्स ले रहे हैं, इन सब के अंदर फ्रक्टोज लेवल बहुत ज़्यादा होता है और बहुत सारे फ्रूट्स होते हैं जिनके अंदर फ्रक्टोज होता है, तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, अगर आप, जैसे कि पहले मैंने मेंशन किया इंसुलिन लेवल्स, अगर आपके इंसुलिन लेवल्स बढ़े हुए हैं डायबिटीज़ के कारण, या आपका प्री डायबिटिक स्टेज है जहां पे आपको इंसुलिन रेजिस्टेंस डेवलप हो रही है, तो वो भी एक बहुत बड़ा कंपोनेंट होता है आपकी बॉडी के अंदर इन्फ्लेमेशन को बढ़ाने का। Alcohol is a big no. दोस्तों, अल्कोहल बहुत मेजर कल्प्रेट होता है आपकी बॉडी के अंदर इन्फ्लामेशन को बढ़ाने के लिए, तो दोस्तों इसको भी हमेशा कम रखिएगा। वेजिटेबल और सीड ऑयल्स, दोस्तों जिनमें ओमेगा सिक्स जो हाई लेवल्स हैं, इसको ये एक बहुत बड़ा कंपोनेंट है। नई रिसर्च कहती है जो सीड ऑयल और कुछ वेजिटेबल ऑयल्स जो हैं जिनमें ओमेगा सिक्स का जो लेवल है वो हाई है, तो उसके कारण आपकी बॉडी के अंदर इन्फ्लेमेशन बहुत हाई होती है। क्रॉनिक स्ट्रेस दोस्तों एक बहुत बड़ा फैक्टर है, इसको भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा, मैनेज करना पड़ेगा। मैं आगे मेडिसिन्स बताऊंगा कौन सी आप ले सकते हैं, और आपको योगा और प्राणायाम के थ्रू, रिलैक्सेशन टेक्निक्स के थ्रू अपने स्ट्रेस को कम रखना पड़ेगा अगर आप अपनी इन्फ्लामेशन को कंट्रोल करना चाहते हैं। तो uric acid की जो पेन्स हैं उनको बेटर करने के लिए डाइट कंट्रोल इतना मैटर नहीं करती जितनी इन्फ्लामेशन के जो लेवल्स हैं, अगर वो ज़्यादा हैं तो आपको पेन ज़्यादा रहेंगी रहेंगी। तो आप अननेसेसरली जो बहुत सारी चीज़ें छोड़ के बैठे हैं उनको छोड़ने की इतनी ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि हमारी बॉडी अपने प्रोसेसेस के थ्रू uric acid जो प्यूरिन्स होती हैं वो बहुत ज़्यादा बनाती है। तो अगर आप बाहर से प्यूरिन का इंटेक भी रिड्यूस करते हैं तो हमारी बॉडी इटसेल्फ जो अपने मेटाबॉलिक प्रोसेस से फाइव टाइम ज़्यादा प्यूरिन्स बना रही होती है। तो दोस्तों इस चीज़ को समझना बहुत ज़रूरी है कि हमें एक्सेसिव जो डाइट में हम प्यूरिन्स लेते हैं उनसे कई बार इतना फ़र्क नहीं पड़ता जितना हमारे बॉडी के इन्फ्लामेटरी फैक्टर से हमें फ़र्क पड़ता है। दोस्तों ये थी चर्चा inflammatory environment के ऊपर। इन्फ्लामेटरी फैक्टर्स यानी कि वो कौन से फैक्टर्स होते हैं जिसके कारण आपकी बॉडी के अंदर इन्फ्लेमेशन लेवल्स हमेशा हाई रहते हैं और uric acid की डाइट कंट्रोल करने के बावजूद, लो प्यूरिन डाइट लेने के बावजूद आपको फ़ायदा नहीं होता पेन्स में। तो ये थी हुई चर्चा। अब क्या करना चाहिए, किस तरह की चीज़ें करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए जिसके साथ हमारा जो इन्फ्लेमेशन के बॉडी के लेवल्स हैं वो रिड्यूस हों। सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर जो हम देखते हैं इन्फ्लेमेटरी फैक्टर में, जैसे कि हमने पहले भी बात की, वो था ओबेसिटी के ऊपर, यानी कि अगर आपका वेट ज़्यादा है तो दोस्तों losing weight is the most important thing. सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप एटलीस्ट फाइव टू सेवन परसेंट अपना बॉडी वेट लूज करिए अगर आपका बॉडी वेट ज़्यादा है, जिसके साथ आपके जो बॉडी के इन्फ्लेमेशन लेवल्स हैं वो रिड्यूस होंगे। स्टॉपिंग अल्कोहल मैंने पहले भी कहा है, ये एक बहुत बड़ा फैक्टर है। और ये देखा गया है कि जो बियर ड्रिंकर होते हैं तो उनके अंदर uric acid की जो पेन्स होती हैं वो ज़्यादा होती है। तो ये भी देखा गया है कि बियर के कारण इन्फ्लेमेशन लेवल ज़्यादा होते हैं, तो आपको बियर के ऊपर कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है। पर मेरी सलाह मानिए, ओवरऑल अल्कोहल को ही कम रखिए या बंद कर दीजिए। Avoiding sugar, that is the biggest culprit of inflammation. जब आपकी बॉडी के अंदर इंटेक ऑफ शुगर ज़्यादा है या आपके ब्लड के अंदर शुगर लेवल ज़्यादा है, जिसे हम डायबिटीज़ कहते हैं, तो दोस्तों उसके कारण आपकी बॉडी के अंदर इन्फ्लेमेशन हमेशा ज़्यादा रहती है। Reducing blood sugar is the most important thing. अपनी अगर आप डायबिटीज़ की मेडिसिन ले रहे हैं वो लीजिए, शुगर का इंटेक कम करिए, हाई फ्रक्टोज कंटेंट जिन जिन चीज़ों में है, फ्रूट्स में है, फ्रूट जूसेस में है, सॉफ्ट ड्रिंक्स में है, सॉफ्ट ड्रिंक्स बिग नो है, उनमें जो फ्रक्टोज होता है वो बहुत ज़्यादा होता है, तो उसको प्लीज़ आप बंद करिएगा। Walking thirty minutes is very important. देखा गया है कि thirty minutes of exercise is very important to control your body के overall inflammation levels. Reducing omega six, बहुत सारे जैसे ग्राउंड नट ऑयल है, बहुत सारे वेजिटेबल और सीड ऑयल्स जो हम यूज़ करते हैं उनके अंदर ओमेगा सिक्स का कंटेंट बहुत हाई होता है, तो उसके कारण आपको बॉडी में इन्फ्लेमेशन लेवल ज़्यादा रहते हैं, तो इसको कम करना, इसको कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों बहुत सारे ऑयल्स हैं जैसे ऑलिव ऑयल है, कोकोनट ऑयल है, इनके अंदर ओमेगा सिक्स लेवल बहुत कम होते हैं, दे आर वेरी हेल्पफुल, तो आप वो यूज़ कर सकते हैं। Ghee is also very good alternative, घी में कुकिंग कर सकते हैं, बटर में कुकिंग कर सकते हैं, तो दोस्तों ये चीज़ें आप यूज़ कर सकते हैं और अपना ओमेगा सिक्स का जो कंटेंट है उसको कम करिए। रेड मीट दोस्तों ये देखा गया कि दोनों चीज़ों को बढ़ाता है, कि आपकी बॉडी के अंदर इन्फ्लेमेशन भी बढ़ाता है और आपकी बॉडी के अंदर प्यूरिन का लेवल, क्योंकि रेड मीट के अंदर प्यूरिन का लेवल बहुत हाई होता है, तो दोस्तों ये भी एक बहुत बड़ा मेजर फैक्टर होता है, स्पेशली ऑर्गन मीट्स। अगर आप एनिमल्स के ऑर्गन्स खा रहे हैं तो दोस्तों उनके अंदर प्यूरिन लेवल बहुत ज़्यादा होता है, but majorly red meat can cause high levels of inflammation on the body, उसको रिड्यूस करिए या बंद करिए। हल्दी बहुत हेल्पफुल होती है, तो अगर आपको हल्दी के कैप्सूल मिलते हैं वो लीजिए, नहीं तो हल्दी पीस के आप ले सकते हैं। हल्दी और काली मिर्च का कॉम्बिनेशन मैंने बहुत सारी रिसर्चेस पढ़ी हैं जहां पर वन पार्ट ऑफ काली मिर्च, पीसी हुई काली मिर्च और फोर पार्ट्स ऑफ हल्दी को अगर आप मिक्स करके लेते हैं तो that is very effective solution for inflammation in the body. Magnesium और पोटेशियम के सप्लीमेंट्स आप ले सकते हैं, that can be very helpful. Carbohydrates reduce करिए, सिंपल कार्ब्स बोलते हैं, जैसे आप जो चपाती लेते हैं वाइट आटे की, मिक्स ग्रेन की चपाती लीजिए, और अगर आप ब्रेड ले रहे हैं तो ब्राउन ब्रेड और फुल ग्रेन्स जिनमें पूरे ग्रेन्स के साथ बनी होती है, छिलकों के साथ बनी होती है ब्रेड, उनको लीजिए। वाइट ब्रेड को रिड्यूस करिए, कार्बोहाइड्रेट्स को, सिंपल कार्बोहाइड्रेट्स को रिड्यूस करिए, ग्रेन्स को ज़्यादा करिए जिनके ऊपर छिलका होता है।
अगर आपकी इन्फ्लेमेशन लेवल बहुत ज़्यादा है और बाकी सारे फैक्टर से नहीं फ़र्क पड़ता, तो एक डाइट जिसमें मैंने देखा है बहुत फ़ायदा होता है, ऑल्दो ये बड़ी कंट्रोवर्शियल डाइट है, कीटोजेनिक डाइट। कीटोजेनिक डाइट बोलते हैं जब आप हाई प्रोटीन कंटेंट लेते हैं और हाई फैट लेते हैं और नो कार्बोहाइड्रेट या बहुत कम कार्बोहाइड्रेट लेते हैं। तो दोस्तों ये बहुत हेल्पफुल होती है क्रॉनिक इन्फ्लेमेशन में। मैंने रूमेटॉइड आर्थराइटिस के ऐसे केसेस देखे हैं जहां पर बहुत सिवियर इन्फ्लेमेशन होती है, सिवियर पेन्स होती हैं, they get better with ketogenic diet. और ये आपको uric acid और Gout में बहुत हेल्प कर सकती है। डेयरी प्रोडक्ट्स को लिमिट करिए, स्पेशली लिक्विड डेयरी प्रोडक्ट जैसे दूध है उसको कम करिए। आप बटर ले सकते हैं, घी ले सकते हैं, बट कोशिश ये करिए कि जो मिल्क है, जो लिक्विड डेयरी है, उसको रिड्यूस करिए। एंड में दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है अपने स्ट्रेस लेवल्स रिड्यूस करना, और स्ट्रेस लेवल्स को रिड्यूस करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है ब्रीदिंग टेक्निक्स। और हमारी जो योगा के अंदर हमारे जो घर की रेमेडी है वो है प्राणायाम। दोस्तों इसके ऊपर आप कोशिश करिए कि मिनिमम टेन मिनट्स और अगर हो सके तो दो तीन बारी दिन में ये करिए। ये आपके स्ट्रेस लेवल्स को रिड्यूस करेगी और आपकी बॉडी के अंदर जो इन्फ्लेमेशन लेवल्स है उसको रिड्यूस करेगी। दोस्तों अभी हमने ये जाना कि किस तरह से हमें अपनी बॉडी के अंदर इन्फ्लेमेशन लेवल्स को कंट्रोल रखना बहुत ज़रूरी है अगर हम uric acid के कारण जो होने वाली पेन्स हैं उनसे बचना चाहते हैं। दोस्तों अगर इन सब चीज़ों के बावजूद आपको रिलीफ नहीं मिलता है तो दोस्तों होम्योपैथी में बहुत इफेक्टिव मेडिसिन हैं जो आप ले सकते हैं अपनी पेन्स को कंट्रोल करने के लिए। उनमें सबसे इंपॉर्टेंट मेडिसिन होती है कॉल्चिकम ऑटमनेल। दोस्तों कॉल्चिकम टॉप ग्रेड मेडिसिन है होम्योपैथी के लिए, जो Gout के लिए नियर स्पेसिफिक मेडिसिन है। इसका मतलब यह है कि अबाउट 90 टू 95% केसेस जो Gout के होते हैं, और स्पेशली अगर आपके बिग टो यानी कि पैर के अंगूठे में पेन है तो वहां पर कॉल्चिकम ऑटमनेल बहुत फायदा देती है। दोस्तों आप इसको थर्टी सी पोटेंसी में ले सकते हैं, दो दो ड्रॉप लिक्विड के आधी कटोरी पानी में डाल के दिन में चार बारी ले सकते हैं फॉर वन मंथ। दोस्तों सेकंड मेडिसिन जिस पे हम आते हैं वो है लीडम पॉल। दोस्तों अगर आपको एंकल जॉइंट और नी जॉइंट इन्वॉल्व है तो वहां पर लीडम पॉल बहुत इफेक्टिव होती है। इसको भी आप थर्टी सी में ले सकते हैं, दो ड्रॉप आधी कटोरी पानी में दिन में चार बारी ले सकते हैं। तीसरी मेडिसिन दोस्तों हम आते हैं बर्बेरिस वल्गैरिस। दोस्तों किडनीज में स्टोन्स अक्सर बनते हैं uric acid के कारण, तो वहां पर बर्बेरिस वल्गैरिस बहुत इफेक्टिव होती है स्टोन्स को डिसॉल्व करने में और आपकी बॉडी की टेंडेंसी जो uric acid के स्टोन्स बनाने की है उसको बेटर करने के, उसको ठीक करने के लिए। दोस्तों स्ट्रेस के कारण बहुत ज़्यादा हमें इन्फ्लामेशन होती है, तो उसमें होम्योपैथी में तो एक नियर मिरेकल मेडिसिन होती है और वो है कालीफॉस। दोस्तों कालीफॉस सिक्स एक्स चार टेबलेट दिन में चार बार ही ले सकते हैं अगर आपको स्ट्रेस है और उसके कारण आपको लगता है कि आपके इन्फ्लामेटरी लेवल्स हाई हैं। तो दोस्तों ये थी हमारी चर्चा Homeopathic मेडिसिन्स और uric acid और इन्फ्लामेशन के ऊपर। दोस्तों अगर आपको कोई और क्वेश्चंस हो आप हमें ईमेल कर सकते हैं vikas@drhomeo.com पे, या आप हमारी वेबसाइट पे जाके आर्टिकल पढ़ सकते हैं डॉक्टर होमियो डॉट कॉम पे, या आप हमारे क्लिनिक पे कॉल कर सकते हैं अगर आपको कोई फर्दर क्वेरी हो। दोस्तों अगले वीडियो तक के लिए नमस्कार।